चार डब्ल्यू डब्ल्यू ई सुपरस्टार्स जो एलिमिनेशन चैम्बर 2023 में Roman Reigns versus Sami Zayn match में दखल दे सकते हैं। डब्ल्यू डब्ल्यू ई के अगले इवेंट एलिमिनेशन चैम्बर 2023 में रोमन रेंस को सेमी ज़ेन के खिलाफ मैच में अपना undisputed W W E universal title defend करना है। यह शायद एलिमिनेशन चैम्बर 2023 में होने जा रहा सबसे बड़ा मैच है। ऐसा लग रहा है कि इस मैच में जबरदस्त एक्शन देखने को मिलने वाला है। देखा जाए तो रोमन रेंस के अधिकतर मैचों में दखल देखने को मिलता है। यही कारण है कि इस मैच में भी दखल होने की संभावना लग रही है। इस वीडियो में हम ऐसे चार डब्ल्यू डब्ल्यू ई सुपरस्टार्स का जिक्र करने वाले हैं जो कि एलिमिनेशन चैम्बर 2023 में Roman Reigns versus Sami Zayn match में दखल दे सकते हैं। नंबर चार, डब्ल्यू डब्ल्यू ई दिग्गज पॉल हेमन एलिमिनेशन चैम्बर 2023 में Roman Reigns versus Sami Zayn match में दखल दे सकते हैं। पॉल हेमन पिछले कुछ सालों से डब्ल्यू डब्ल्यू ई में रोमन रेंस के साथ काम कर रहे हैं। पॉल हेमन the bloodline के स्पेशल काउंसिल हैं और उन्होंने ट्राइबल चीफ की सफलता में अहम भूमिका निभाई है। ये बात तो पक्की है कि पॉल हेमन एलिमिनेशन चैम्बर 2023 में रोमन रेंस के मैच के दौरान रिंग साइड पर मौजूद रहेंगे। यही कारण है कि अगर मैच के दौरान रोमन रेंस के लिए मुश्किलें खड़ी होती हैं तो वो दखल देकर उनकी मदद करने की कोशिश कर सकते हैं। अगर ऐसा होता है तो रोमन रेंस की मैच में वापसी हो सकती है और उनके लिए सेमी ज़ैन को हराना आसान हो सकता है। नंबर तीन, W W E superstar Solo Sikoa. Solo Sikoa ने क्लैश एट the castle में डेब्यू करते हुए रोमन रेंस को ड्रू मैकेंटायर के खिलाफ मैच जीतने में मदद की थी। इसके बाद से ही सोलो सिकोआ the bloodline का अहम हिस्सा बन चुके हैं। बता दें, सोलो के भाई the Usos elimination chamber 2023 event का हिस्सा नहीं होंगे। यही कारण है कि undisputed W W E universal championship match के दौरान सोलो सिकोआ की भूमिका अहम होने वाली है। सोलो सिकोआ इस मैच के दौरान दखल देते हुए ये निश्चित कर सकते हैं कि सेमी ज़ैन मैच में अपना दबदबा नहीं बना सके और ट्राइबल चीफ आसानी से मैच जीत जा। नंबर दो, W W E superstar Cody Rhodes. Cody Rhodes WrestleMania 39 में रोमन रेंस के खिलाफ मैच में जगह बना चुके हैं। हालांकि अभी तक इन दोनों सुपरस्टार्स का आमना सामना नहीं हुआ है। संभव है कि एलिमिनेशन चैम्बर 2023 वो जगह हो सकती है जहां आखिरकार इन दोनों सुपरस्टार का आमना सामना किया जा सकता है। ये बात तो पक्की है कि रोमन रेंस मैच के दौरान सेमी ज़ैन का बुरा हाल करने की कोशिश कर सकते हैं। ऐसा करने के लिए रोमन चीटिंग का भी सहारा ले सकते हैं। इस स्थिति में संभव है कि सेमी ज़ैन की वापसी कराने के लिए कॉडी रोड्स मैच में दखल देकर रोमन को सबक सिखा सकते हैं। नंबर एक, W W E superstar Kevin Owens. Kevin Owens W W E Royal Rumble 2023 में the bloodline द्वारा किए गए हमले के बाद से ही टीवी पर दिखाई नहीं दिए हैं। ऐसा लग रहा है कि उनकी एलिमिनेशन चैम्बर 2023 के जरिए वापसी हो सकती है। ये बात तो पक्की है कि केविन ओवेंस उन पर हुए हमले को भूले नहीं होंगे। यही कारण है कि ऐसा लग रहा है कि Kevin Owens elimination chamber event में वापसी के बाद मैच में दखल देकर सेमी ज़ैन को रोमन रेंस के खिलाफ जीत दिलाने की कोशिश कर सकते हैं। यही नहीं, केविन ओवेंस मैच खत्म होने के बाद रोमन रेंस पर जबरदस्त हमला करते हुए भी दिखाई दे सकते हैं।
इसके बाद सेमी ज़ेन और केविन ओवेंस का रियूनियन हो सकता है और देखा जाए तो ये काफ़ी यादगार पल होगा। तो आपके मुताबिक एलिमिनेशन चैम्बर में कौन जीतेगा, सेमी ज़ेन या रोमन रेंस? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ऐसी ही मज़ेदार वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching.